हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में शिक्षक बनने के लिए देखिए एक नया रूल लाया गया है। न्यूज़ ऊपर था, आप लोग यहाँ क्या देख रहे हो, यहाँ न्यूज़ था ये वाला। देखो, झारखंड में शिक्षक नियुक्ति नियमावली में होने जा रहा है बड़ा बदलाव, टेट के बाद देनी होगी एक और परीक्षा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें क्लियर कर दूँ। झारखंड में टीचर बनने के लिए पहले क्या होता था, आपको JTET का एग्ज़ाम देना होता था and after that merit list बनता था। कैसे? Matric, inter, graduation, BEd, JTET के एग्ज़ाम का जो नंबर है, इन नंबरों को जोड़ करके एक, दो, तीन, चार, पाँच से डिवाइड करके आपका परसेंटेज निकाला जाता था और उसी के अकॉर्डिंग आपका जो है जॉब आपको प्रोवाइड कर दिया जाता था। ये बात थी 2013 की। जी हाँ, झारखंड में मात्र एक बार ही टीचरों की बहाली की गई है 2013 में। उसके बाद से कोई भी सरकार, चाहे बीजेपी की हो, कांग्रेस की हो, जेएमएम की हो, सब के सब चोर हैं। सारे के सारे लोगों ने जनता को ठगा है। सारे लोगों के बारे में एक ही मेरी राय है, कोई भी किसी से अलग नहीं है। और JTET का एग्ज़ाम भी नहीं हो रहा है। JTET का पिछला बार एग्ज़ाम 2016 में कंडक्ट कराया गया था। 2016 वाले के साथ भी गलत हो रहा है, क्योंकि इन्हें एग्ज़ाम लेने के बाद इनके साथ कुछ भी नहीं किया गया, इन्हें छोड़ दिया गया है। बस इतना ही समझ लीजिए आप कि 16 के बाद से भी एग्ज़ाम नहीं लिया गया है, JTET का कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराया गया है। यानी कि 16 के बाद से जो 2 से 5 लाख स्टूडेंट पास किए हैं, इनका क्या होगा झारखंड में, इनका भविष्य अधर में लटका हुआ है। ना JTET का नया एग्ज़ाम हो रहा है, ना नियमावली बन रही है। देखो, न्यूज़पेपर वाले के बारे में थोड़ा सा आज बताऊंगा मैं। हेमंत सरकार तो बेकार, घटिया, वाहियात, जो भी बोलो, सारे शब्द इनके लिए कम है। लेकिन ये न्यूज़पेपर वाले भाई कौन सा खाना खा रहे हैं या कौन सा माल फूक रहे हैं आजकल। देखो यहाँ, ये रोज़ रोज़ बोलते हैं कि ये देखो, आज इन्होंने दैनिक जागरण ने खबर छापा है, पिछले दिन प्रभात खबर ने खबर छापा था और उससे पर आज हिंदुस्तान वाले ने भी खबर छाप दिया। तो ये लोग ना डेली बेसिस पे खबर छापते हैं सरकार का प्रोपागेंडा चलाने के लिए, सरकार के लिए जो है फील गुड व्यवस्था कराते हैं या फिर अपने अखबार को बेचने के लिए। देखिए यहाँ पे आप ना देखना समझना बात को, होने जा रहा है बड़ा बदलाव, हुआ नहीं है, इन्हें भी घंटा कुछ नहीं पता, लेकिन इन्होंने पेपर में छाप दिया सब कुछ। क्यों भाई, कहाँ से लाते हो इतनी न्यूज़, कहाँ से समझ में आता है? एक बात तो मैं क्लियर कर देता हूँ, ये जो न्यूज़ है बिल्कुल ऑथेंटिक है, क्योंकि एग्ज़ाम तो होगा। मैंने चिल्ला चिल्ला के पिछले एक साल से बोल रहा हूँ कि JTET के बाद आपको जॉब नहीं देगी सरकार, आपको एक और एग्ज़ाम में बैठना होगा और उस एग्ज़ाम के मेरिट के अकॉर्डिंग आपका जॉब जो है लगेगा। ये मैंने बार बार बातें कही है, फिर से कह देता हूँ, JTET सिर्फ एक पात्रता परीक्षा है जिसमें आपको जो है सिक्सटी परसेंट नंबर लाने होंगे।
इसके बाद आपका जो मेन मेरिट बनेगा इस एग्ज़ाम में, JTET के बाद एक जो एग्ज़ाम होगा उस एग्ज़ाम में आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर करो, सेवेंटी एटी करो, तब आपका जॉब सिक्योर होगा। तो ये बातें मैंने पहले भी कही है। और अब जो JTET 2016 पास हैं उनके लिए देखिए, अब यहाँ से मैं कुछ बातें बोलना चाह रहा हूँ। वीडियो को आप चाहो तो डिसलाइक कर सकते हो, no problem. Freedom of speech है इंडिया में, इंडिया में डेमोक्रेसी है, आप अपनी बात को रख सकते हो। मैं अपनी आप, अपनी बात आपके सामने रखता हूँ। देखिए, जो लोग भी 16 पास कर चुके हैं उन्हें बता दूं, एग्ज़ाम तो आपको एक देना ही होगा, कुछ भी हो जाए आपको एग्ज़ाम देना होगा। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट सरकार की बस की बात नहीं है कि वो करवा सकें। आप लोग कितने नंबर में होगे, ज़्यादा से ज़्यादा चालीस हज़ार, तीस हज़ार, इतने ही लोग आप बचे हो जो 16 वाले जो जाके आंदोलन कर सकते हो। और जो नए बच्चे हैं 2 से 5 लाख हैं, तो सरकार को 5 लाख वोट चाहिए या चालीस हज़ार वोट चाहिए? सिर्फ अपने आप से पूछना ये बात, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। इसलिए अभी झारखंड में पहले एक JTET का एग्ज़ाम होगा और यह एक पात्रता परीक्षा है, तो कोई भी स्टेट वाले इसे भर सकते हैं। उसके बाद मेन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है मेन एग्ज़ाम होने के बाद ही कुछ यहाँ पे किया जाएगा। तो ये न्यूज़ वाली बात थी। देखिए एक्चुअली यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है मेधा सूची से क्या होता था, सरकार को गड़बड़ियाँ होती थी, और सही भी बात है कि सरकार कुछ भी कर सकती है ना, तो वो बातें थी, तो ये सब चल रहा था। तो इसलिए सरकार चाह रही है कि JTET के बाद एक एग्ज़ाम लिया जाए। तो देखिए क्या करती है ये गोबर सरकार, कुछ अच्छा कर दे तो फिर अच्छी बात है, नहीं तो फिर ये तो गोबर है, गोबर ही रहेगा और गोबर सरकार बन के ही ये ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video, have a great day.